Welcome to PVRstudy. रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तू चलता जा, एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। आज का टॉपिक होगा डेसिमल एक्सपेंशन, यानी दशमलव प्रसार, जिसमें हम दो प्रकार के डेसिमल एक्सपेंशन की बात करेंगे, एक Terminating, दूसरा Non Terminating. इनके और भी दो छोटे भाई हैं, उनको हम कल दिखाएंगे। वो हैं Non Terminating रिपीटिंग या Non Terminating नॉन रिकरिंग या नॉन रिपीटिंग। ठीक है, आइए क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, दस मिनट के अंदर सब क्लियर हो जाएगा, एकदम अच्छे से समझ के जाएंगे। ठीक है, आओ चलो। जैसे ये फ्रैक्शन दिया है ना, इनका क्या होता है, एक दशमलव प्रसार होता है। दशमलव प्रसार का मतलब इनको भाग करने के बाद कुछ आता है, one two three four five कुछ भी जो भी। जैसे देखिए आ, मैं आपको क्या दिखाऊंगा, जैसे तीन बटा पंद्रह है ना, यहाँ पे देखना थोड़ा सा, तीन बटा पंद्रह, इसका मतलब ये होता है साथी मेरे कि आपको तीन में पंद्रह से ऐसे भाग करना है, इसका यही मतलब होता है। ठीक है, तो पहले इसमें भाग नहीं जाएगा अगर वन बार तो हम जीरो बार ले जाएंगे। आप कहोगे कैसे, ऐसे, ये इसमें से घटेगा नहीं, उल्टा पड़ रहा है ना, तो क्या करेंगे हम, हम भाग ले जाएंगे जरूर, बट जीरो बार ले जाएंगे, इनको घटाएंगे तीन आएगा। अब फिर जीरो बार ले जाने से कुछ हल नहीं हो रहा है, तो फिर हम दशमलव बढ़ाएंगे, यहाँ पर जीरो उतारेंगे। ठीक है, अब भाग जाएगा कितनी बार, दो बार जाएगा, तो पंद्रह दूना तीस, यानी हम कह सकते हैं कि हमारा जो भागफल आ रहा है वो आ रहा है जीरो पॉइंट टू। ठीक है, इसके आगे एक जीरो भी बढ़ा लो तो कोई बुराई नहीं है, ठीक है, उसका मतलब वही है, इसमें कुछ अंतर नहीं है। समझ में आई मेरा बात सबको? अच्छा हुआ। आओ चलो देखो, अब आपके समझने के लिए मैं बता दूं कि जीरो पॉइंट टू जीरो को इसको हम बीस बटा सौ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कहीं गड़बड़ नहीं होना चाहिए। देखो सही गया है क्या ये, पंद्रह दूना तीस सही तो है यार। तो एक मिनट यहाँ पे देखो एक बटा पाँच कैसे आएगा फिर, इसको हल करने के बाद भी फिर वही आना चाहिए, तीन बटा पंद्रह आना चाहिए। अगर नहीं आ रहा तो फिर हमारा ये भाग गलत है। ठीक है, समझ रहे हो ना। आइए, अगर हम यहाँ पर एक जीरो जो अपने मन से बढ़ाए हैं, मान लो ना बढ़ाएं, तो क्या बनेगा ये, ये बनेगा दो बटा दस, तो एक बटा पाँच आएगा। हाँ तो सही है, इसमें बुरा क्या है, एक बटा पाँच ही तो है ना जनाब, ये ऊपर का जो है, ये तीन एकम तीन, तीन पचे पंद्रह कट जाएगा ना, बोलो सही है ना। हम चाहें तो इसको तीन बटा पंद्रह बना सकते हैं। कैसे, इसमें अंश व हर में तीन से गुणा कर दें तो तीन बटा पंद्रह भी हो गया। मुझे थोड़ा डाउट होने लगा था बीच में, क्योंकि वो एक बटा पाँच आ जा रहा था, तीन बटा पंद्रह था। बात समझ गए ना, इसका मतलब ये चीज सही है, लेकिन इतना ही नहीं, ऐसे सब में नहीं होता, इतना आसान नहीं है। जैसे आप देखो one upon three, one upon three देखिए, यानी मैं आपको कम शब्दों में अगर बता दूं तो अगर नीचे वाले हर से भाग करने पर अंश में जीरो आ जाए शेषफल, मतलब एक जगह भाग इंड हो जाए, तो वो Terminating है, जिसे शांत दशमलव प्रसार बोलते हैं। जैसे यहाँ हुआ, अगर ये जीरो ना आए तो उसे अशांत दशमलव प्रसार बोलते हैं, Non terminating. बट ये तरीका थोड़ा लंबा है, हम इसका शॉर्ट तरीका भी आपको बताएंगे। जैसे इसको देखिए, अगर यहाँ पर अगर हम तीन से भाग कराएं आपको वन में, तो जीरो बार पहले ले जाएंगे, आपको पता है इसको सबट्रैक्ट करोगे वन आएगा, है ना। अब ऊपर दशमलव बढ़ाओगे भाई तो जीरो उतारोगे, अब तीन बार जाएगा ये नौ, सबट्रैक्ट करो वन आया। एक बार दशमलव बढ़ाने के बाद फिर हम बार बार जीरो उतार सकते हैं, फिर हम यहाँ पे एक जीरो और उतार लेंगे, फिर तीन त्रिक का नौ। आप देखिए फिर से घटाओगे फिर वन आएगा, फिर जीरो उतार लोगे और फिर तीन त्रिक का नौ। अब देखो यहाँ दाल नहीं गल रही है, दाल में कुछ काला हो रहा है, बार बार तीन जा रहा है, कट नहीं रहा, मतलब जीरो शेषफल नहीं आ रहा है, है ना। तो ये फाइनल में इतना आ रहा है, इतना ऐसे बार बार ऐसे रिपीट हो रहा है, इसका कोई लिमिट नहीं है कहाँ तक जाएगा। बुढ़ा जाओगे, लड़के बच्चे हो जाएंगे, तब तक ये जाता जाएगा, कटेगा नहीं कभी। इसको क्या बोलते हैं, Non terminating decimal expansion. तो ये इतनी बड़ी वजह ना करना पड़े, हम सिर्फ देख करके जान जाएं कि कौन Terminating है कौन Non terminating है, उसका भी एक तरीका होता है, ठीक है। सिर्फ नंबर देखो और बता दो कि ये Terminating है या Non terminating है। जैसे कोई इंसान अगर आप देखो एग्जाम्पल के लिए, लड़का है कि लड़की है, अगर आपके स्कूल कॉलेज में पढ़ता है तो नॉर्मली आप देख के बता सकते हो कि हाँ वो बॉयज है वो गर्ल्स है। हम्म, होता है ना बहुत सारी चीज़ें समझने के लिए आपके। तो वैसे हम आपको बताएंगे, आप देख के बता दो, देख के बता दो, मतलब उसको कुछ भाग वाग नहीं करना, हल नहीं करना है। आइए, अब तो ये आप समझ गए कि Terminating और Non terminating होता क्या है। अब हम आपको समझाएंगे कि आप देख के कैसे जानेंगे, ठीक है। पहला इस, इसको देखिए, ये क्या निकला, अभी इसका सोल्यूशन मैंने निकाला था, ये Terminating है। क्या है, Terminating decimal Expansion, ठीक है, डेसिमल Expansion लिख दो इसे, शांत दशमलव प्रसार आठ बटा इक्कीस क्या है, Terminating है या Non terminating है, कमेंट करके बताओ फट से। अगर Terminating है तो टी एन लिखिए, Non terminating है तो लिखिए एन टी। ये कोड है बस, बताइए जल्दी करिए। आइए मैं दिखाता हूं, चलो आए सभी रेडी? चल भाई, are you ready? Eight upon twenty one क्या है बाबू भैया, एट अपान ट्वेंटी वन, इनको ले आओ इधर, एट अपान ट्वेंटी वन, इनको देख के मैं बता दूंगा, फिर बाद में आपको विस्तार वाला करके दिखाऊंगा। अगर किसी भी फ्रैक्शन का जो हर है, नीचे का गिनती है, उसका अभाज्य गुणनखंड करने पर उसके अभाज्य गुणनखंड में दो आए या पांच आए, दो या पांच आए, ठीक है, या सिर्फ दो या सिर्फ पांच, आ, थोड़ा सा कुछ दो और पाँच आए, ठीक है, या सिर्फ पाँच आए, यहाँ पे थोड़ा सा सुधार करना है, दो कामा पाँच, ऐसे दो और पाँच, ठीक है। समझ में आया कुछ कि नहीं? अगर किसी के दशमलव प्रसार में आ, मतलब हर का अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच आता है, दो और पाँच आता है, या सिर्फ दो आता है, या सिर्फ पाँच आता है, तो उसका दशमलव प्रसार शांत होगा, यानी उसका पूर्णता भाग चला जाएगा, एक समय पे जीरो आएगा। अगर इसके अलावा कुछ और भी होगा, कुछ भी है ना, तो सिर्फ दो है, ना तो सिर्फ पांच है, ना ही दो और पांच दोनों है, ऐसी कंडीशन में उसका दशमलव प्रसार हमेशा अशांत होगा। समझ में आया? हाँ, आप कहोगे कि फिर ये लॉजिक तो आपका पिछल का सवाल पे नहीं लागत रहा, इसे कैसे बता दिया तो उल्टा पुल्टा कह के। ये जो तीन बटा पंद्रह लिखे रहा है, एमा कहाँ, एमा कहाँ ईफा रहन है, एमा तो ऐफे आवत रहन है, ना तो दुई रहा ना तो तीन पाँच, ऐसा तो हो ही नहीं रहा था, वैसे ही था बाबू। ये देखो कैसे तीन से तीन आप हटा सकते हो ना, तो वन अपान फाइव है तो था, ये क्या था, एक बटा पाँच ही तो था ये रियल में, ये तो मुखौटा पहना के तीन बटा पंद्रह बनाया गया था। समझ में आया ना? तो ये आपको देखना पड़ेगा मुखौटा उठा के, मतलब घूंघटा उठा के कि क्या है अंदर में।